सभी आधरनिये मुख्यमंत्री गण, केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी, गवर्नार्ण्स, लेटेन्स गवर्नार्ण्स, आप सब को नवश्कार, अनलोक वन को दो सब्ता हो रहे हैं, इस दोरान जो अनुभव आये हैं, उसकी समिक्षा, उन पर चर्चा, हमें आगे के लिए बहुत उप्योगी हो सकती हैं, आज की इस चर्चा में मुझे भी आप से काफी कुछ जानने का अवसर मिलेगा, ग्राउन्ड रियालिटी क्या है उसको समझने का अवसर मिलेगा, आज की चर्चा के निकले पॉइंट्स, आपके सुझाव, देश को आगे की रणरिक्ति बनाने में अवस्च्च मदद करेंगे, साथ्यों किसी भी संकर से निपटने के लिए ताइमिंग का बहुत महत्व होता है, सही समय पर लिए गए फैसलों ने देश में कोरोना संकरमन को नियंत्रित करने में बहुत मदद की है, बविश में जब कभी भारत की कोरोना के खिलाब लड़ाई का अध्यान होगा, तो ये दोर इसलिए भी याद किया जाएगा कि कैसे इस दोरान हमने साथ मिलकर के काम किया, कोपरेटिव फर्डरिलिजम का सर्वोत्तम उधारन प्रस्थुत किया, साथियों जब करोना दुनिया के अनेग देशों में चर्चा का विशव भी नहीं बना था, तब भारत ने इस से निपटने के लिए तैयारिया शुरू कर दी थी, फैसले लेने शुरू कर दिये थे, हमने एक-एक भारतिय की जिन्दगी को बचाने के लिए दिन रात महनत की है, बीते हप्तों में हजारों की संख्या में हमारे भारतिय भाई भेन विदेश से अपने वतन वापिस लोटे हैं, बीते हप्तों में लाखों की संख्या में प्रवासी स्रमीक अपने अपने गाउं पहुँचे हैं, रेल, रोड, एर, सी, सारे मार्क करीब करीब अब खुल चुके हैं लेकिन इसके बावजूद हमारी इतनी जनसंक्या होने के बावजूद भारत में कोरोना, संक्रमान उस जैसा विनास्कारी प्रभाव नहीं दिखा पाया जो दुनिया के और देशों में कोरोना ने आफ़त पैदा की है दुनिया के बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स, हेल्थ के जानकार लोगडाउन और भारत के लोगों द्वारा दिखाये गए अनुसाचन की आज भारी चर्चा हो रही है आज भारत में रिकवरी रेट पचांस पतितत से उपर चला गया है आज भारत दुनिया के उन देशों में अग्रणी है जहां कोरोना संक्रमित मरीजों का जीवन बच रहा है कोरोना से किसी की भी मृत्यू दुखद है हमारे लिए किसी एक भारतिय की भी मृत्यू असहच करने देने वाली है लेकिन ये भी सच है कि आज भारत दुनिया के उन देशों में है जहां कोरोना की वज़े से सबसे कम रुत्य हो रही है अब अनेक राज्यों के अनुभव आज आत्मविश्वास जगाते हैं कि भारत कोरोना के इस संक्ट में अपने नुक्सान को सिमित करते हुए आगे बढ़ सकता है अपनी अर्थववस्ता को तेजी से सम्हाल सकता है साथियों बीत्वे दो हपते के अनुलॉक वन ने हमें एक बड़ा सबग ये भी दिया है कि अगर हम नियमों का पारण करते रहें सारे दिशा निर्दोशों को मानते रहें तो कोरोना संकट से भारत को कम से कम नुक्षान होगा इसलिए मास्क या फेस कवर उस पर बहुत जादा जोड़ देना अनिवार्य है आवशक है बीना मास्क या फेस कवर के गर से बाहर निकलने की अभी कलपना करना भी सही नहीं है ये जितना खुद उस व्यक्ति के लिए खतरनाक है उतना ही उसके आसपास के लोगों के लिए भी इसलिए दोगज की दुरी का हमारा मंत्र हो दिन में कई बार 20-20 सेकंड के लिए साबुन से हाथ दोनी की बात हो सेनिटाइजर का इस्तिमाल हो ये सभी बहुत गंबीरता से किये जाने चाहिए खुद की सुरक्षा के लिए परिवार की सुरक्षा के लिए विशेश कर गर के बच्चों और बुजरुगों की सुरक्षा के लिए ये बहुत जरूरी है अब तक लगभग सारे ओफिसेश खुल चुके हैं प्राइवेट सेक्टर में भी लोग ओफिस जाने लगे हैं बाजारों में सडकों पर बीड बढ़ने लगी है तो इस सारे उपाय ही कोरोना को तेजी से फैलने से रोकने में मददगार होंगे थोड़ी सी भी लापरवाई थोड़ी सी भी डिलाई अनुशासन में कमी कोरोना के खिलाप हम सभी की लड़ाई को कमजोर करेगा और इतने दिनों की जो तपस्या है उस पर पानी फिर जाएगा हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि हम कोरोना को जितना रोग पाएंगे उसका बढ़ना जितना रोग पाएंगे उतना ही हमारी अर्थेववस्ता खुलेगी हमारे दप्तर खुलेंगे मार्केट खुलेंगे ट्रांस्पोर्ट के साधन खुलेंगे और उतने ही रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे साथियों आने वाले दिनों में अलग अलग राज्यों में एकनोमिक एक्टिविटी का जिस तरफ विस्तार होगा उससे मिले अनुभव दूसरे राज्यों को भी बहुत लाब पहुँचाएंगे बीते कुछ हफ्तों के प्रयासों से हमारी अर्थेववस्ता में ग्रीन सूट्स दिखने लगे हैं पावर कंजम्शन जो पहले गड़ता जा रहा था वो अब बढ़ना शुरू हुआ है इस साल मई में फर्टिलाइजर की सेल बीते साल मई की अपेक्षा दो गुनी हुई है इस बार खरीब की बुगाई बीते साल की अपेक्षा करीब बारा तेरा परसंट जादा हुई है टू विलर्स का प्रोडक्षन लॉकडाऊन से पहले की स्तर का करीब करीब 70% तक पहुच चुका है रिटेल में डिजीटल पेमेंट भी लॉकडाऊन से पहले की स्तीती में पहुच चुका है इतना ही नहीं मही में टोल करेक्शन में बढ़ोत्री होना एकनोमिक एक्टिविटी में बुरुद्धी को दिखाता है लगातार तीन महिने तक एक्टिविटी में कमी के बात जूर में एक्टिविटी फिर से बाउंस बैक करके पिछले साल के प्री कोविर पिरियड में पहुँच गया है यह तमाम संकेत है जो हमें प्रोचाहित कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहे हैं साथियों आप पैसे अधिकतर राज्यों में एग्रिकल्चर, होटिकल्चर, फिशरीज और एमेसेमीज का हिस्सा बहुत बड़ा है आत्मन निर्भर भारत अभ्यान के तहट बीते कुछ दिनों से इन तमाम सेक्टरस के लिए अनेक प्रावधान किये गए हैं एमेसेमीज को सपोर्ड करने के लिए अनेक फैसले हाल में लिये गए हैं समय बद्ध तरीके से मेसेमीज को बैंक से क्रेडिट दिलाने का प्रयास हो रहा है सो करोड रुपिय तक के टर्नोवर वाले उद्योगों को बीस परसेंट अतिरिक क्रेडिट के आटोमेटिक इंक्रीज का लाब दिया गया है अगर हम बैंकर्स कमिटीज के माध्यम से ये सुनिश्चित करेंगे कि उद्योगों को तेजी से क्रेडिट मिले तो वो जल्द से जल काम शुरू कर पाएंगे लोगों को रोजगार दे पाएंगे सात्यों हमारे यहाँ जो स्मॉलर फक्टरिज हैं उन्हें गाइडन्स की हैंडोल्डिंग की बड़ी ज़रूरत है मुझे पता है आपके नेत्रूतों में इस दिशा में काफी काम हो रहा है ट्रेड और इंडस्ट्री अपनी पुरानी रफ्तार पकड़ सकें इसके लिए वैल्यू चेंज पर भी हमें मिलकर काम करना होगा राज्यों में जहां कहीं पी स्पेसिफिक एकनमिक एक्टिविटी पॉइंट्स हैं वहाँ 2400 घंटे काम हो सामानों की लोडिंग अलोडिंग तेजी से हो एक सहर से दूसरे सहर तक सामान जाने में स्थानी स्थर पर किसी तरह की दिक्कत ना हो तो एकनोमिक एक्टिविटी और तेजी से बढ़ेगी साध्यो किसान के उत्पात की मार्केटिंग के खेतर में हाल में जो रिफॉर्म्स किये गए हैं उससे भी किसानों को बहुत लाब होगा इससे किसानों को अपने उपज बेचने के लिए नए विकल्प उपलब्द होंगे उनकी आय बढ़ेगी और खराब मौसम के कारण स्टोरेज के अभाव के कारण उनको जो नुक्सान होता था उसे भी हम कम पर कर पाएंगे जब किसान की आय बढ़ेगी तो मनिश्चित रुप से दिमान भी बढ़ेगी और राज की अर्तिवश्चा की गती भी बढ़ेगी विशेशत तोर पर नौर्थीश और हमारे आदिवासी इलाकों में फार्मिंग और होर्टी कल्चर इसके लिए अनेक अवसर बनने वाले हैं और्गेनिक प्रोडक्स हो बाम्बू प्रोडक्स हो दूसरे ट्राइबल प्रोडक्स हो उनके लिए नए मार्केट का अद्वार खुलने वारा है लोकल प्रोडक्स के लिए जिस क्लस्टर बेज रनदीती की गोशना की गई है उसका भी लाप हर राज्य को होगा इसके लिए जरूरी है कि हम हर ब्लॉक हर जीले में ऐसे प्रोडक्स की पहचान करे है जिनकी प्रोसेसिंग या मार्केटिंग करके एक बहतर प्रोडक्स हम देश और दुनिया के बाइजार में उतार सकते हैं साथ्यों बीते दिनों आत्मन दिर्भर्थ भारत अभियान के तहट जितनी भी गोच्णाय की गई हैं वो एक निश्चित समय सिमा के भीतर जमीन पर उत्रे इसके लिए हमें एक जूट होकर काम करना है इस प्रिष्ट भूमी में कोरोना से लड़ाई और एकनोमिक एक्टिविटी से जुड़े आपके जो सुजाव हैं जो तयारियां है वो जानने के लिए मैं बहुत उत्सुक हूँ और मुझे पक्का विश्वास है कि अनुभव के आधार पर आपकी जो बाते आएगी वो आने वाले रणदिती बनाने में बहुत काम आयेगी मैं ग्रहमंत्री जी से आगर करता हूँ कि वे आगे की चर्चा का संचालन करें करें